ओबीसी की बात, जनगणना की बात बहुत की जाती है। जिसकी जात का पता नहीं वो गणना की बात करता है।
तो संसद में क्यों राजनीति, चुनाव में पूछे जाति। मंगलवार से संसद और संसद के बाहर जाति को लेकर मचा हुआ है सियासी घमासान, जो कांग्रेस खुद जातिगत जनगणना कराने की मांग कर जाति के हिसाब से आबादी जानना चाह रही है, वो कांग्रेस अब भड़क गई है। वो भी सिर्फ इसलिए कि rahul gandhi की जाति को लेकर संसद में सवाल उठा दिए गए। अब सत्ता पक्ष और विपक्ष जाति के मुद्दे पर आमने सामने है, बयानबाजी का शोर तेज है और सियासी पारा हाई है।
जनगणना की बात बहुत की जाती है, जिसकी जात का पता नहीं वो गणना की बात करता है।
जितना मेरा आप लोग इंसल्ट करना चाहते हैं आप खुशी से करिए, आप रोज करिए, मगर एक बात मत भूलिए, जाति जनगणना को हम यहां पास करके दिखाएंगे।
इनसे ये पूछना चाहता हूं, आपने जाति कैसे पूछ ली है बताइए बस। आप जाति कैसे पूछ सकते हैं? आप बताएं जाति कैसे पूछ सकते हैं? आप पूछ के दिखाओ जाति तो हम। आप बैठिए। नहीं, जाति नहीं पूछ सकते आप। आपने कह दिया ना।
पार्लियामेंट में तो किसी की जाति पूछी नहीं जाती।
जातिगत जनगणना के मुद्दे पर rahul gandhi और anurag thakur इस कदर आमने सामने आए कि देश के सियासी अखाड़े में जाति पर कलेश मच खड़ा हुआ है। दिल्ली से लेकर एमपी तक सियासी पारा हाई है।
वो वर्ग जो जातिगत जनगणना की बात करता है, S T S C O B C का, देश के संसाधनों पर अपना हिस्सा मांगता है, हक मांगता है। rahul gandhi जी वो बात उठा रहे हैं। rahul gandhi जी ने ये कहा जातिगत जनगणना करवाना है, तो उनका व्यक्तिगत तो कोई लाभ है नहीं, पार्टी का भी कोई लाभ नहीं, देश में संसाधनों का सही तरीके से बंटवारा हो तो कोई गुनाह कर रहे हैं।
rahul gandhi जी और कांग्रेस, जब से कांग्रेस बनी है, जब से इस देश में जाति और धर्म की लड़ाई करवाने का काम कांग्रेस ने किया है। अब राहुल जी के पास कोई एजेंडा नहीं है। राहुल जी बिना बात के इस तरह के मुद्दे उठाकर कहीं ना कहीं सामाजिक समरसता में विघ्न डाल रहे हैं।
दूसरों को ज्ञान बांटना दुनिया का सबसे आसान काम है, लेकिन इसी उपदेश को अपने आप पर अमल करना बहुत कठिन। तो क्या हमारे विपक्षी नेताओं का भी यही हाल है? क्योंकि संसद से सड़क तक चीख चीख कर कहा जा रहा है कि हम पूरे देश में जातिगत जनगणना करवाएंगे, सरकार को चैलेंज किया जा रहा है। लेकिन जब मुद्दा rahul gandhi की जाति पर आया तो कांग्रेस से लेकर akhilesh तक सब आग बबूला हो गए। ऐसे में सवाल है कि जाति के मुद्दे पर क्या विपक्ष दोहरा मापदंड दिखा रहा है और क्या जाति वाला मुद्दा खुद विपक्ष पर भारी पड़ रहा है? आज इसी मुद्दे पर MP Ki Maha Debate.
तो हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं जिनसे हम सवाल पूछेंगे, जवाब जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन मध्य प्रदेश की महा डिबेट आज के इन सवालों के इर्द गिर्द रहेगी। पहले वो सवाल आपको दिखा देते हैं। पहला सवाल रहेगा, जनता की जाति पूछने वाले नेता अपनी जाति के सवाल पर आग बबूला क्यों हो रहे हैं? दूसरा सवाल रहेगा, हर बात में जाति की बात करना कितना सही है? तीसरा सवाल रहेगा, क्या जातिगत जनगणना पर कांग्रेस का स्टैंड बदल गया है? तो ये सवाल रहेंगे जिनके इर्द गिर्द आज मध्य प्रदेश की महा डिबेट रहेगी। मेरे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं, बीजेपी के प्रवक्ता हैं अजय सिंह यादव जी जुड़े हुए हैं इस गेस्ट पैनल में। सतीश एलिया जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा जी हैं, बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट हमें ज्वाइन कर रहे हैं और इंतजार मुझे है अभी कांग्रेस के प्रवक्ता के ज्वाइन करने का, लेकिन अभी फिलहाल वो नहीं जुड़ पाए हमारे साथ। तो अजय सिंह यादव जी, मैं आपके पास ही आना चाह रही हूं कि इस तरह से नेता प्रतिपक्ष की जाति को लेकर सीधा सवाल कर दिया आपके अपने एक नेता ने, क्यों, क्या आवश्यकता पड़ी जाति जानने की rahul gandhi की?
देखिए अपर्णा जी, कांग्रेस पार्टी का स्पष्ट बंटवारे की और तुष्टीकरण की राजनीति की कलई खुल गई तो कांग्रेस के नेता बौखला गए। इसके दो पार्ट हैं, मैं दोनों हिस्सों पे बात करना चाहूंगा। एक, कांग्रेस पार्टी जिन वर्गों के नाम पर जाति जनगणना की बात कर रही है उनके लिए कांग्रेस ने क्या किया।
हम्म।
पचास सालों तक कांग्रेस की सरकारें रही, कभी जाति जनगणना की पहल नहीं करी। यहाँ तक कि दो हज़ार ग्यारह में जो जनगणना हुई उसके बाद साढ़े तीन साल तक कांग्रेस की सरकार केंद्र में रही, उसके आंकड़े कांग्रेस द्वारा जारी नहीं किए गए, छुपाए गए। बाबा साहब अंबेडकर जिनके नाम पर आरक्षण की किताब लेकर rahul gandhi ने वोट कबाड़े और लोगों को धोखा दिया, उन बाबा साहब को उन्नीस सौ बावन में कांग्रेस ने हरवाया। यहाँ तक कि इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने तो स्वयं भारत रत्न ले लिए और उन बाबा साहब अंबेडकर को कांग्रेस की सरकारों ने चालीस साल तक भारत रत्न तक नहीं मिलने दिया। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार मिलीजुली सरकार थी बीपी सिंह के साथ, तब भारत रत्न मिला। साथ ही पिछड़े वर्गों को जिस मंडल आयोग के तहत आरक्षण मिला, उस मंडल आयोग की सिफारिशें उन्नीस सौ अस्सी में देश की सरकार के पास आ गई, लेकिन उन्नीस सौ अस्सी से नब्बे तक कांग्रेस की सरकारों ने पिछड़ा वर्ग की वो सिफारिशें लागू नहीं होने दी। फिर उन्नीस सौ नवासी नब्बे में जब बीपी सिंह की बीजेपी के समर्थन से सरकार बनी, तब पिछड़े वर्गों को आरक्षण मिला। और साथ ही मध्य प्रदेश में पिछड़े वर्गों के लिए कांग्रेस पार्टी ने क्या किया, पिछड़े वर्गों को आरक्षण नहीं मिलने दिया, राजनीतिक रूप से पिछड़े वर्ग की राजनीति समाप्त करी। यहाँ तक कि सुभाष यादव जैसे नेता, अरुण यादव जैसे नेताओं की राजनीतिक हत्या करने का काम अगर किसी ने किया तो वो कांग्रेस पार्टी ने किया। ये कांग्रेस पार्टी का दोहरा रवैया है। अब दूसरी बात, जो पार्लियामेंट में जो विषय आता है वो बहुत महत्वपूर्ण विषय है। rahul gandhi जी जो देश भर में सबकी जाति जानना चाहते हैं और जाति की संख्या के आधार पर हिस्सा देने की बात करते हैं, यहाँ तक कि वित्त मंत्री अधिकारियों की भी जाति पूछते हैं।
तो उन्हें स्वयं की जाति बताने में क्या आपत्ति है? अगर आप किसी अभियान के झंडा बरदार बनकर खड़े हैं तो उस अभियान का स्वयं भी तो हिस्सा बनेंगे। अगर कल को आप जाति जनगणना करवाएंगे और जाति जनगणना करवाने वाले आपसे जाति पूछेंगे तो क्या कह देंगे कि हमें प्रिविलेज मिला हुआ है, हम जाति नहीं बताएंगे, हमारे नेताओं को जाति नहीं बताना है।
हम्म।
और इनके सहयोगी akhilesh yadav तो पत्रकारों तक से जाति पूछते हैं। आज anurag thakur जी ने एक वीडियो भी जारी किया है। तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी की कलई खुल गई, उनका झूठ सामने आ गया।
ठीक है, अब्बास हफीज साहब भी जुड़ गए हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं।
इसलिए कांग्रेस के नेता चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, उनकी बौखलाहट दिख रही है।
अब्बास जी, आ, खुद rahul gandhi भी जो बजट जिन्होंने तैयार किया उनकी तस्वीर दिखाकर बता देते हैं कि कौन उसमें आ, किस जाति का रहा या कौन छूट गया। आ, मीडिया का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो वहां भी ढूंढने की कोशिश करते हैं किसी पर्टिकुलर जाति वर्ग से, तो फिर अब जाति को लेकर इतना हो हंगामा क्यों?
देखिए, सबसे पहली बात यह है कि दो अलग-अलग चीजें हैं। एक सरकार ऐसी बैठी है जो जनगणना ही नहीं करा पा रही है, दस साल हो चुके हैं। जाति जनगणना पे झूठ बोले जा रही है। पहले कहा कि हम आंकड़े जारी करेंगे, उसके बाद फिर आज तक जाति जनगणना की बात से भाग रहे हैं। अगर जाति जनगणना की बात आगे जा रही है और समानता और सबको उसका अधिकार देने की बात की जा रही है, तो भारतीय जनता पार्टी की ये सामंतवादी जो सोच है, जो आज हर एक व्यक्ति अगड़े हों पिछड़े हों सब एक साथ आगे बढ़ रहे हैं और अगड़े लोग पिछड़े लोगों को भी आगे ले जाके एक मुख्य धारा से जोड़ने का काम कर रहे हों, उस दौर में भारतीय जनता पार्टी की मानसिकता कुछ और है। ऐसे में किस तरह से रोकें, उसको ट्रोल की तरह पर रोका जा रहा है। rahul gandhi जी की जाति बताना या किसी की, मेरी आपकी किसी की बताने से किसी को आपत्ति नहीं है, लेकिन विषय है विषयांतर करने से क्या कहा जा रहा है, सीना ठोक के सामंतवादी सोच का मुजाहरा किया जा रहा है, उदाहरण दिया जा रहा है वहां पे, और ये कहा जा रहा है कि तुम्हारी जाति तुमको नहीं मालूम, तुम जाति बताओ अपनी। क्या राहुल जी की जाति जानने के बाद जाति जनगणना हो जाएगी? भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट तौर पे एक बात क्यों नहीं कह देती है अपर्णा जी कि भारतीय जनता पार्टी जाति जनगणना के हित में है या नहीं है? क्या हम जाति जनगणना जातिवादी सोच के साथ कर रहे हैं जो भाजपा की है? हमारी मांग यह है, हमारे नेता की मांग यह है कि अगर लोग आज पिछड़े हुए हैं, उनकी संख्या के आधार पे उनको प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा है, तो उसको आगे ले जाके उनको उनके अधिकार को दिलाया जाए। किसी के अधिकार छीनने की बात तो नहीं की गई है, लेकिन इसमें सिर्फ पूरी भारतीय जनता पार्टी ए से लेके जेड तक सिर्फ इसमें लगी हुई है कि कैसे ट्रोलिंग का काम कर सके, कैसे लोगों को जात के आधार पर नीचा दिखाया जा सके। यही सोच के तो खिलाफ लड़ाई है हमारी, जो साफ तौर के बाद anurag thakur साहब ने आज अपनी सोच का प्रदर्शन कर दिया कल।
हाँ।
तो ये एक बहुत बड़ा विषय है कि भाजपा से हम सिर्फ इतना चाहते हैं।
अजय सिंह यादव जी, जातिगत जनगणना से आपकी पार्टी भाग क्यों नहीं है? क्यों डर है? किस बात का डर है कि कौन सी जाति के लोग ज्यादा निकल जाएंगे और फिर वो अपना हिस्सा मांगने लगेंगे?
अभी भी नहीं बताएंगे जातिगत जनगणना के हित में या नहीं है।
देखिए, कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी rahul gandhi और अब्बास हफीज जी की बातों में पूरी तरह से अंतर है। आप कह रहे हैं हम जाति नहीं बांटना चाहते, आपके नेता तो वित्त मंत्रालय में कौन बजट बना रहा है, कौन हलवा खा रहा है, उनकी जातियां पूछ रहे हैं, तो और कैसा बंटवारा होता है?
जाति के आधार पे अगर किसी को पीछे रखा जा रहा है तो उनको आगे लाने की बात कर रहे हैं।
मैंने आपसे पूछा आप इतने पक्षधर हो तो 50 सालों तक आपने क्यों नहीं करी?
अरे आप दलाली कर रहे हो यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की, आप दलाली कर रहे हो भारतीय जनता पार्टी की।
आपने क्यों नहीं करी 50 सालों तक? आपने 50 साल तक लागू क्यों नहीं करी? आप लोग बंटवारा करके राजनीतिक रोटियां सेक रहे हो, आप दलाल हो।
आपकी तो बातें कुछ और थी आज से छह सात महीने पहले, और आज आप दूसरी बातें करने लगे।
आप लोगों ने पिछड़े वर्गों को धोखा दिया।
आप तो दुकान लगा के बैठे हो भारतीय जनता पार्टी के लिए।
मध्य प्रदेश में 70 सालों में आज तक पिछड़े वर्ग के किसी नेता को आगे नहीं आने दिया।
सिर्फ इतना बताइए अजय सिंह यादव जी कि आप akhilesh yadav जी, rahul gandhi जी की बात से सहमत है या नहीं है?
किस मुंह से जीतू पटवारी बात करते हैं? मुझे बताइए, मध्य प्रदेश में rahul gandhi ने अरुण यादव जैसे नेताओं की राजनीतिक हत्या करवाई कि नहीं?
जातीय जनगणना होनी चाहिए या नहीं? हाँ या ना में जवाब दीजिए।
अरे rahul gandhi की जाति बता दो आप पहले, जो जो जनगणना की बात कर रहे हैं।
अरुण यादव जी भी कह रहे हैं जाति जनगणना होनी चाहिए। भाजपा का क्या मत है कि भारतीय जनता पार्टी जाति जनगणना चाहती है या नहीं चाहती?
आप अपनी जाति छुपा रहे हो क्योंकि आप राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हो। आप अपनी जाति इसलिए नहीं बताना चाहते rahul gandhi क्योंकि उनके राजनीतिक हित प्रभावित होते हैं।
भारतीय जनता पार्टी जातीय जनगणना के हित में है या नहीं है, सवाल इतना सा है।
मेरा सीधा आरोप है, आप अगर पहले पहल करिए, आप पहल करिए।
इधर उधर की बात करके क्यों भागना?
आप अपनी जाति इसलिए नहीं बता रहे हो क्योंकि आपके राजनीतिक हित प्रभावित हो रहे हैं।
सबकी अप, अपमान करने के अपना अपमान करने के लिए, अपमानित करने की सोच से जातियों पर सवाल उठाना जातिवाद है, और अगर अधिकार दिलाने के लिए जाति जनगणना की बात अलग है।
जिन लोगों को धोखा दे रहे हो वो समझ जाएंगे कि आप किस जाति वर्ग को पहचान को फॉलो कर रहे हो। ये आपका दोहरा रवैया है, दोहरा रवैया है। कैसे जाति जाति जनगणना की पहल कर रहे हो और स्वयं जाति छुपा रहे हो?
इतने जाहिल तो आप भी नहीं हो, मैं मानता हूं।
अगर आपको जाति जनगणना के पक्षधर हो, आप अधिकारियों की जाति जानना
इतनी जहालत तो आप में भी नहीं है, इतने अनपढ़ तो आप भी नहीं
नहीं
चाहते हो, वित्त
हो,
नहीं, ठीक है
मंत्री की जाति
इतने गंवार तो आप भी
अब्बास, इस तरह के शब्दों का
जानना
नहीं हो।
इस्तेमाल मत कीजिए।
चाहते हो, तो अपनी स्वयं
नहीं नहीं,
मुझे लगता है कि आप भी जातीय
की जाति क्यों नहीं बताना चाहते? ये झूठ है
अपने साथी
जनगणना में और
आपका, ये
पैनलिस्ट का सम्मान कीजिए भाई।
जातिवाद में अंतर समझेंगे, या आप इतने बेवकूफ और मूर्ख हो गए हैं
बौखलाहट है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस ने पिछड़े वर्गों को धोखा दिया,
अरे ठीक है, ठीक है, कोई
यादव जी, आप BJP में जाके
27 फीसदी आरक्षण नहीं मिलने दिया।
बेवकूफ कोई मूर्ख नहीं है, आप सभी लोग समझदार हैं, सशक्त हैं, इसीलिए इस पैनल का हिस्सा हैं।
आपने हाई कोर्ट में एफिडेविट दिया कि केवल 27% आबादी है, इसलिए आरक्षण नहीं मिल
ठीक है,
anurag thakur जातिवादी
पाया मध्य प्रदेश में।
ठीक है, ठीक है अब्बास,
मानसिकता का उदाहरण दे रहे हैं।
anurag thakur ने वाजिब सवाल पूछा और rahul gandhi भाग गए, rahul gandhi भाग गए।
अब्बास ठीक है, आगे बढ़ रही हूं मैं। दो और मेहमान हैं, अजय सिंह यादव जी, अब्बास हफीज जी, दो और मेहमान हैं, उनको भी चर्चा में शामिल कर लेते हैं, उसके बाद आप अपना काउंटर करते रहिएगा। सतीश जी, क्या आपको लग रहा है कि जातिगत जनगणना इस देश की आज के इस दशक में भी वही कमजोर नब्ज है?
देखिए, rahul gandhi ने चुनाव के दौरान और चुनाव के पहले जो सवाल उठाया था जातिगत जनगणना का, वो देर सवेर ये जो प्रश्न उनके सामने उपस्थित किया anurag thakur ने, ये मुझे लगता है कि पूरे देश का ही सवाल है। जब आप जातिगत जनगणना की बात करते हैं, जाति पूछते हैं, मेरी जाति आप पूछते हैं तो मैं भी आपकी जाति पूछूंगा।
अरे सतीश एलिया जी,
क्या, क्या सतीश एलिया जी, क्या rahul gandhi किस जाति के हैं, किस मजहब के हैं, वो
हम्म,
आप बता दीजिए अब्बास जी।
अपने शपथ पत्र में भी नहीं जिक्र करते हैं।
अरे सतीश एलिया जी, अब तो आप कम से कम आप तो बहुत, आप तो बहुत विद्वान व्यक्ति हैं।
मैं जिक्र करता हूं, मैं भी जिक्र करता हूं।
जाति का
नहीं, नहीं, तो जात,
नहीं तो
अधिकार दिलाने के लिए
जाति
क्या मतलब, अगर आपके फेवर की बात नहीं करेंगे
हर एक वर्ग को,
नहीं, नहीं,
तो क्या मतलब हो
हर एक वर्ग
वो क्यों, वो, वो,
जाएगा?
को जातीय जन, सतीश एलिया जी हमारे, हमारे फेवर की बात करते भी नहीं है।
वो कैसे दिला रहे हैं? जो अपनी, अपनी जाति बताएंगे नहीं, वो दूसरों को अधिकार दिलाएंगे।
हम तो उनसे कहते हैं निष्पक्ष, निष्पक्ष बात कीजिए, हम तो इतना कहते हैं।
मुझे अपनी बात कहनी दीजिए, मुझे अप,
अच्छा, उन्हें अपनी बात कहने दीजिए, उन्हें अपनी
हम तो उनसे अपेक्षा भी नहीं करते
मुझे, मुझे
बात कहने दीजिए अब्बास।
हमारे फेवर की बात की, हम तो निष्पक्षता की अपेक्षा करते हैं सिर्फ।
अपनी बात कहने दीजिए, मुझे अपनी बात की, मुझे अपनी बात कहने दीजिए, मुझे अपनी बात कहने दीजिए।
हाँ,
rahul gandhi की बात की का समर्थन करना निष्पक्षता नहीं होता। मेरा कहना यह है कि अगर आप जाति, जातिगत जनगणना कराना चाहते हैं,
भारतीय जनता पार्टी की भाषा में बात करना भी निष्पक्षता नहीं होता।
किस तरह की बौखलाहट है ये, किस तरह की बेहुदापन है ये?
राजीव गांधी ने क्या कहा था? राजीव गांधी ने क्या कहा था? राजीव गांधी जातिगत जनगणना के पक्ष में थे, जातिगत राजनीति के पक्ष में थे। जवाहरलाल नेहरू जातिगत राजनीति के पक्ष में थे? नहीं थे।
आज अगर किसी चीज की जरूरत है तो उसके हिसाब से कहा जाएगा, उसके हिसाब से काम
जवाहरलाल नेहरू जाति
देखिए अब्बास, अगर
किया जाएगा। जाति की जनगणना में
बिल्कुल नहीं कहा जाएगा,
इतिहास खंगाला
परेशानी क्या है?
बिल्कुल नहीं कहा जाएगा।
जाएगा ना तो सबके सबके किस्से
जाति जनगणना में
जाति बताने में क्या दिक्कत है फिर?
उघड़ेंगे। इतिहास अगर
जातिगत जनगणना से
भाजपा नहीं बता पा रही
खंगाला जाएगा तो किस्से तो
सरकार
है कि वो
सामने आएँगे।
को दिक्कत नहीं होनी
सतीश जी को
समर्थन में है या नहीं है,
चाहिए और जाति
बात कंप्लीट करने दीजिए।
जाति जनगणना
ठीक है
बताने में rahul gandhi को
कराना चाहती है या
अब्बास, एक मिनट, नहीं नहीं
भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
नहीं चाहती है, बीजेपी जवाब नहीं दे पा रही है।
नहीं, एक और मेहमान भी हैं, एक बार उन्हें बात कंप्लीट करने दीजिए।
rahul gandhi जाति क्यों नहीं बताते हैं अपनी, और जाति पूछने को अपमान कैसे मान रहे हैं वो अपना?
हाँ सतीश जी,
सिंपल सी एक बात है अपर्णा जी कि ये, ये जो राजनीति के जो दांव उन्होंने जातिगत जनगणना का rahul gandhi ने खेला है, उसके दांव में वो खुद ही फंस गए हैं।
हाँ जी सर,
और जाति इस देश में राजनीति से जाति को जुदा नहीं किया जा सकता। इस देश में राजनीति के केंद्र में है, भारतीय जनता पार्टी हो या कोई और दल हो, जाति के आधार पर टिकट वितरण होता है, जाति के आधार पर मंत्रिमंडल का के विभाग बांटे जाते हैं, मंत्री बनेगा नहीं बनेगा जाति के आधार पर तय होता है।
बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी हो कि कांग्रेस हो या और जन, जनता दल है, समाजवादी पार्टी है, ये तो शुद्ध रूप से समाजवाद की बात करते हैं वो, लेकिन शुद्ध रूप से जातिवादी दल है वो। तो इस देश के केंद्र में जाति है, जबकि जातियां नहीं होनी चाहिए।
हम्म,
जो सामाजिक समरसता की बात है उसको हमें आगे बढ़ाना चाहिए।
जाति है कि जाति ही नहीं, ठीक है।
लेकिन जब आरक्षण है, जब आरक्षण है और जाति, और आपको भी अपनी जाति बतानी ही पड़ेगी। जब आप पूछेंगे सबकी तो आपको अपनी जाति बताना ही चाहिए। अगर आप नहीं बता रहे हैं तो आप झूठ बोल रहे हैं और आप ये गलत बात, इसलिए तो नाराजी है।
हाँ, जर्नलिस्ट जर्नलिस्ट के जमावड़े में भी ढूंढते हैं ना कि कौन किस जाति का जर्नलिस्ट यहाँ पर है, तो फिर उन जब उनसे सवाल होगा तो उसको लेकर फिर इतना बिफरना क्यों, इतना हो हंगामा क्यों? डॉक्टर शर्मा।
देखिए अपर्णा जी, कोई भी लीडर हो उसकी कोई जाति नहीं होती है। क्या किसी पॉलिटिकल आउटफिट का कोई लीडर है अगर किसी कम्युनिटी, पर्टिकुलर कम्युनिटी की आवाज उठाता है तो उसमें जरूरी नहीं है कि वो उसी कम्युनिटी का हो। लेकिन जब आपका मुद्दा जातिगत जनगणना का हो तो ऐसे में अपनी जाति को आइडेंटिफाई करना मैं नहीं समझता हूं कि गलत है, बता देना चाहिए, कोई बुराई नहीं है।
हम्म
अगर ये क्वेश्चन आया भी है तो पहली चीज। दूसरी चीज आपको बताऊं, जाति से परे पॉलिटिक्स आज की जो है वो हो ही नहीं सकती, जबकि डेमोक्रेसी की स्ट्रेंथन के लिए ये जरूरी है कि जाति धर्म से परे देश की राजनीति हो।
हम्म
लेकिन यहां जो स्थिति पैदा हो रही है, क्योंकि आपने ड्यूरिंग दी कैंपेन जो इलेक्शंस हुए लोकसभा के, आपने देखा कि इस मुद्दे को ज्यादा उठाया। रिजर्वेशन देखिए, एस सी एस टी का रिजर्वेशन किस पे आधारित है ये बताइए। अगर कानून क्या कहता है, जाति पर आधारित है या उनके स्टेटस पर आधारित है? जाति पर आधारित है। तो जाति तो कम से कम अगर देश में डेवलपमेंट हो रहा है तो ओबीसी में पर्टिकुलरली मैं कह रहा हूं, देखिए अब एक चीज बताऊं, एसटी का मैं एक उदाहरण दे रहा हूं बहुत बड़ा। एसटी का सबसे ज्यादा बेनिफिट अगर कोई कम्युनिटी ले रही है तो मीनाज ले रहे हैं, जबकि जो वास्तव में ट्राइबल्स हैं उनको उसका नहीं मिल पा रहा है।
लेकिन जातिगत जनगणना से ओबीसी पर यह प्रभाव कि जो ओबीसी में सैकड़ों जातियां हैं, उन सैकड़ों जातियों में से किस जाति को कितना बेनिफिट मिल रहा है, ये चीज सही है, मुद्दा सही है। नरेंद्र मोदी ने भी इस मुद्दे को कहीं ना कहीं उठाया है। उन्होंने रिजर्वेशन पर स्ट्रांगली कहा कि हम रिजर्वेशन खत्म नहीं करेंगे, रिजर्वेशन को लागू रखेंगे। लेकिन rahul gandhi कहीं ना कहीं बैकफुट पर इसलिए आ जाते हैं कि वो अपनी जाति को क्यों नहीं जनता के सामने लाना चाहते, उनको लाना चाहिए। अगर पार्लियामेंट में पूछा जा रहा है तो उनको सामने लाना चाहिए, ये मेरा मानना है। लेकिन जाति के बगैर आज के युग में राजनीति भारत में नहीं हो सकती, क्योंकि चाहे टिकट वितरण का मामला हो, पोर्टफोलियोज दिए जाने हो, मिनिस्ट्रियल बर्थ दी जानी हो, इवन सीएम बनाए जाने हो, तो भी कहीं ना कहीं जाति बड़ा आधार है। लेकिन कि किसी जाति को रिप्रेजेंट करने से वो केवल उसी जाति का रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता है, वो पूरे प्रदेश का नेता होता है या लीडर होता है या मुखिया होता है।
ठीक है, तभी तो वो नेता होता है ना, क्योंकि वो सभी का नेता होता है। सभी उससे उम्मीद करते हैं कि वो उसकी बात को उठाएगा, मंच पर जवाब, उसकी आवाज बनेगा। अब्बास, जवाब दीजिए।
जी देखिए, बहुत अच्छी बात है, सही बात है, किसी नेता की कोई जाति नहीं होती, लेकिन अगर नेता हर एक वर्ग को न्याय दिलाने की लड़ाई लड़े तो फिर उसके ऊपर प्रहार किया जाएगा। और मैं तो इतना पूछना चाहता हूँ, अपनी बात बहुत कम शब्दों में खत्म कर दूंगा। सतीश एलिया जी वरिष्ठ पत्रकार हैं और सम्मान हम करते हैं, हमारे तो शहर में साथ रहते हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस अंश भाग को स्पीच के anurag thakur की एक्सपंज कर दिया गया, सदन के रिकॉर्ड से हटा दिया गया, माननीय अध्यक्ष महोदय ने उसको रिकॉर्ड में रखने लायक नहीं समझा, उस भाषा को, उस भाषण के अंश को। प्रधानमंत्री महोदय उसी भाषण के उस अंश को जो एक्सपंज कर दिया गया, जिसको इस लायक नहीं समझा गया कि इसको सदन की रिकॉर्ड में रखा जाए, उसको ट्वीट कर रहे हैं। आज privilege, breach of privilege motion move किया गया है चरणजीत सिंह चन्नी जी द्वारा। ये इतिहास में किस तरह की गिरावट है कि ये बहुत बड़ा विषय है कि आज हम उस पर चर्चा कर रहे हैं, जिस पर चर्चा करने की बात जो हुई उसको एक्सपंज कर दिया गया जब सदन ने सही नहीं समझा है ओम बिरला जी ने, तो जाहिर सी बात है कि वो वहां कहना गलत था। हर बात के कहने की जगह होती है, वहां आप लोगों के न्याय की लड़ाई लड़ने के लिए जाते हैं और उन लोगों की लड़ाई लड़ने जाते हैं जिनके पास संसाधन नहीं है, जिनके पास आज प्रतिनिधित्व नहीं है, जिनकी संख्या के आधार पर उनके पास बहुत कम हिस्सेदारी है। उनकी अगर आप आवाज उठाते हो तो आप एक व्यक्तिगत हमले करने लगो, आप ट्रोल बन के रह जाओ। तो मुझे लगता है उसका जवाब akhilesh yadav जी दे चुके हैं और बहुत स्पष्ट तौर के ऊपर आ चुका है। आज सिर्फ एक बात पूछनी है माननीय अजय सिंह यादव जी से, जो पिछले साल तक कहते थे जातिगत जनगणना होनी चाहिए, इनका मत बीजेपी में जाके अब क्या है और बीजेपी का क्या है, हाँ या ना जातिगत जनगणना होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, इस पे अगर जवाब दे देंगे तो शायद बहुत से बात खत्म हो जाएंगे।
अजय जी,
देखिए, अब्बास जी के मुझे लगता है अधिकार क्षेत्र ज़्यादा बढ़ गया है। वो लोकसभा अध्यक्ष के अधिकार क्षेत्र पर भी अतिक्रमण कर रहे हैं, प्रधानमंत्री के अधिकार क्षेत्र पर अतिक्रमण करने की क्षमता मेरे
सहमति, सहमति,
नहीं, आप rahul gandhi सवाल कर रहे हैं, वो आपसे सवाल कर
जैसे प्रवक्ताओं की नहीं है, ये आपका अधिकार क्षेत्र हो सकता है।
सहमति, एक्सपंज
रहे हैं, देख लीजिए ना।
दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात देखिए, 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 देखिए अब्बास जी, राजनीतिक रूप से सुनना भी सीखिए।
किए गए बयान को उनकी सहमति।
आप अपने दल का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और मैं अपने दल की बात रख रहा हूँ। ये आपकी और मेरी व्यक्तिगत बात नहीं हो सकती है और ना हमारी व्यक्तिगत राय सुनने के लिए दर्शक बैठे हुए हैं।
यही तो लड़ाई है हमारी कि rahul gandhi जी व्यक्तिगत हमले किए जा रहे हैं, यही तो लड़ाई है हमारी।
ये यही ये आप देखिए, अब सुनना सीखिए। मैं आपसे संयम से सुनूं, ये कैसा बेहुदापन सीख गए हो अब्बास भाई, थोड़ा संयम से सुनो।
आ गई, आ गई आपकी बात। वाह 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 वाह।
मैंने आपको एक बार भी नहीं टोका और आपसे सुना नहीं जाता है।
ये, ये, ये शब्द, ये शब्द, ये, ये, ये शब्द सम्मानजनक है अपर्णा जी, ये शब्द
देखिए, दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात, मैंने आपको संयम से सुना, आप संयम से
अब आप
सम्मानजनक है।
सुनिए।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन
आपके
मैं बेहुदा हूं
लीजिए, सुन लीजिए।
शब्द भी सुने हैं हम लोगों ने, अब लेकिन संयम से सुनिए।
अपर्णा जी, मैं बेहु-, मैं बेहुदा हूं अपर्णा जी, मैं बेहुदा हूं अपर्णा जी, मैं बेहुदा हूं।
आपके भी शब्द सुने हैं हमने, आपके भी शब्द सुने हैं हमने। आप, आप इसलिए संयम रखिए और अपने समय पे जवाब दीजिए।
आपको उन्होंने बेहुदा नहीं कहा, इंटरप्शन को बेहुदा कहा है,
मैंने तो इस
उन्होंने यही कहा कि ये बेहुदापन
ठीक है।
रवैये को कहा,
सभी,
ये बेहुदापन
मैंने तो इस
सभी प्लीज अपनी शब्दों
देना,
रवैये को कहा, ये
की मर्यादा का ध्यान
ये
रव, इस रवैये
रखिए अजय
व्यक्तिगत हमले ही करे
को कहा, तो ये
जी, आप भी, लेकिन उनको
जा रहे हैं ऊपर से।
रवैया वही है जो आप कर रहे हैं।
बात कहने का मौका ही नहीं दे रहे ना आप, आप बोलने का मौका दीजिए उन्हें।
संयम से सुन, संयम से सुनना सीखिए।
ठीक है अजय जी, बोलिए।
देखिए अपर्णा जी, मौजूद बात यह है कि rahul gandhi देश में आरक्षण का डर दिखा के, संविधान का खत्म होने का डर दिखाकर चुनाव में गए, कुछ लाभ उठाया।
हाँ
अब उन्हें लग रहा है ये काठ की हांडी उनके सपने पूरे कर देगी, इसलिए देश में बंटवारे की राजनीति कर रहे हैं। मैं तो कहता हूं, सतीश जी ने भी उस बात को कही, मौजूद बात है कि पचास सालों तक कांग्रेस की सरकार ने किस राज्य में और केंद्र में कहां जातीय जनगणना करवाई?
आज आप पक्ष में हो या नहीं हो,
बाबा साहब अंबेडकर, बाबा, मैंने आपसे कहा ये मेरा और आपके पक्ष का सवाल नहीं है, ये आप और हम दल की तरफ से बैठे हैं।
भारतीय जनता पार्टी का विषय क्या है, भारतीय जनता पार्टी का मत क्या है?
आप इस तरह की बात मत करिए।
मैं भारतीय जनता पार्टी का मत पूछ रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी का मत पूछ रहा हूं।
मैं आपके, मुझे आपकी बुद्धि पे तरस आता है, मुझे आपकी बुद्धि पे तरस आता है। देश में पिछड़े वर्गों को अधिकार दिए तो भाजपा ने दिए, संवैधानिक दर्जा दिया पिछड़ा वर्ग आयोग को तो भारतीय जनता पार्टी ने दिया।
आपसे, आपसे मेरी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी का मत क्या है, भारतीय जनता पार्टी का मत क्या है? अरे भाजपा की सरकार में आज नेशनल एससी कमीशन का पद खाली पड़ा है, नेशनल एसटी कमीशन का पद खाली पड़ा हुआ है चेयरमैन का।
और देश में आज, आज अगर एक वंचित वर्ग की राष्ट्रपति है तो वो भारतीय जनता पार्टी ने दिया है।
यह भारतीय जनता पार्टी न्याय कर रही।
साथ ही जिस तरह से वंचित वर्गों को संरक्षण दिया तो भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में चार पिछड़े वर्गों के मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी ने दिया।
भारतीय जनता पार्टी का मत क्या है? जातिगत जनगणना होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? जातीय जनगणना हो, जातीय जनगणना होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए?
मुझे बताइए, सुभाष यादव जैसे नेताओं की राजनीतिक हत्या करने वाले आप हो कि नहीं?
जातीय जनगणना होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए?
कांग्रेस पार्टी ने सुभाष यादव जैसे पिछड़े वर्ग के नेता का हक मार के केवल सामंती सोच के तहत दिग्विजय सिंह को कुर्सी दी कि नहीं दी?
कास्ट सेंसस होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? बीजेपी का मत क्या है?
मुझे बता दो, मध्य प्रदेश के आज पिछड़े वर्ग और वंचित लोग सुन रहे हैं, मुझे बता दो कि सुभाष यादव, अरुण यादव जैसे नेताओं का हक
बीजेपी का मत क्या है? कास्ट सेंसस होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? कास्ट सेंसस होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? सवाल इतना सा है।
ठीक है,
छीना कि नहीं?
आपके पास उसका
ठीक है, ठीक है,
शिवभानु सोलंकी
जवाब नहीं है,
आप दोनों ही शांत हो जाइए।
जैसे नेताओं का हक
सतीश जी,
आपके पास जवाब नहीं है।
छीना कि नहीं?
जल्दी से आप ही का रिएक्शन कि कल तक सबकी जाति पूछते थे, आज खुद जाति जब पूछ ली गई तो कहा कि गाली देने का काम कर रहे हैं नेता मुझे, ये कहा गया।
ये आपका बौखलाहट है।
तो फिर किस आधार पर जाति का जनगणना की मांग आप डंके की चोट पर कर रहे हैं?
सवाल मुझसे है।
एलिया जी से, एलिया जी से।
नहीं, इस पूरे डिस्कोर्स में जो जातिगत जनगणना है, जातिगत जनगणना का जो एक राजनीतिक मुद्दा है, इसको आप इनकार नहीं कर सकते। एनडीए की जो सरकार है उसमें जैसे नीति नीतीश कुमार भी अब एनडीए में आ गए वापस, जातिगत जनगणना की बात उन्होंने भी कही है।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि जातिगत जनगणना का जो मामला है वो एनडीए के साथ में बीजेपी के जो सहयोगी दल हैं उनके बीच में भी उसको लेकर एक एक कन्फ्रंटेशन की स्थिति है और ये राजनीति का विषय है।
हाँ।
मेरा आग्रह सिर्फ इतना है कि अगर कोई किसी की जाति पूछता है तो उसे अपनी जाति भी बताना चाहिए और उसमें कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। और जो आपत्ति दर्ज करा रहे हैं वो मुझे लगता है कि ठीक नहीं है। rahul gandhi को भी बताना चाहिए और अपने शपथ पत्र में भी इसका उल्लेख करना चाहिए, अन्यथा इस इस मुद्दे को उनको फिर उठाना ही नहीं चाहिए। जैसा कि राहुल राजीव गांधी इसके खिलाफ थे, जवाहरलाल नेहरू जातिगत उसके खिलाफ थे, और मैं खुद भी व्यक्तिगत तौर पर जातिवाद के खिलाफ हूँ।
हम्म। जी।
जातिगत आधार पर चीजें नहीं होना चाहिए। इसमें प्रतिभा का अवमूल्यन होता है, प्रतिभा का अवमूल्यन होता है, लोगों के हक मारे जाते हैं जातिवाद की वजह से और एक हद तक जातिवादी आरक्षण की वजह से।
हाँ।
लेकिन राजनीति ने उसको ऐसा इशू बना दिया है कि प्रतिभा पीछे चली जाती है और जाति का आरक्षण और वोट बैंक की राजनीति।
तो जाति आगे आ जाती है, जाति साथ साथ चलने लगती है, ठीक है।
इसीलिए आज akhilesh yadav अगर इतने सीटें जीते हैं तो वो जातिवाद के कारण जीते हैं, मुख्यमंत्री बने थे तो वो जातिवाद के कारण बने थे।
हाँ बिल्कुल। और जाति का रंग ऐसा है ना कि कोई भी पार्टी उससे अपना पीछा नहीं छुड़ा पाती है।
तो ये ठीक नहीं है, प्रतिभा का अवमूल्यन है राजनीति में भी।
बहुत धन्यवाद। मध्य प्रदेश की महाडिबेट में समय इतना ही था। आप सभी का ही शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और अब चुनाव में पूछे जाति, लेकिन उस पर मचा हुआ है हो हल्ला हंगामा। जाति की जनगणना की मांग कांग्रेस कर रही है, लेकिन जब rahul gandhi की जाति को लेकर सवाल उठा तो फिर हंगामा ही हंगामा बरपा हुआ है। MP Ki Maha Debate में इतना ही, खबरें लगातार जारी है।